Hello students, welcome to PVRstudy. बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि शाम को छः बजे इस समय PVRstudy चैनल पर आपका कक्षा नौ की मैथमेटिक्स चल रही है। 13.2 एक्सरसाइज, जिसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा और ध्यान से देखिएगा, एंड तक देखिएगा। देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है संलग्न चित्र में धातु का एक पाइप है जो कि 77 सेंटीमीटर लंबा है, जैसे कि मैंने पाइप बना दिया है, ठीक है, ध्यान दीजिए और समझ लीजिए। आगे क्या कहता है, इसके एक अनुप्रस्थ काट का आंतरिक व्यास 4 सेंटीमीटर और बाहरी व्यास 4.4 सेंटीमीटर है। अभी मैं दोनों का मतलब आपको समझाता हूँ, इसमें आंतरिक व्यास और बाहरी व्यास का क्या मतलब है, ठीक है। जैसे कोई पाइप है, कोई वस्तु है तो उसकी कुछ मोटाई होती है, है ना। अगर उसको अंदर अंदर में नापोगे तो मोटाई अलग होगी, बाहर से नापोगे तो कुछ अलग होगी। जैसे मैं इसे समझाने की कोशिश करूं तो थोड़ा रुकना, दिखा रहा हूं। देखिए मेरे पास में एक पाइप है, लेकिन ये काफ़ी बड़ी है, फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, लग ना जाए कहीं। ये ये दिख रहा है आपको पाइप, दिखी ना? इसमें आप एक चीज़ नज़र थोड़ा सा लगाइए, आप मुझे देख पा रहे हो क्या? देखो एक मिनट, दिख रहा है? आप मुझे देख पा रहे हैं इसमें? हाँ, तो इसमें समझिए मैं बताना क्या चाहता हूँ आपको। ये मैंने कोना दिखाया इसलिए, इसमें थोड़ा समझिए कि जो ये पाइप का अगर ये टोटल नापोगे ऊपर से नीचे ऐसे, तो इसकी कुछ दूसरी मोटाई आएगी, लेकिन जितना आपको ब्लैक दिख रहा है अंदर में, ये होल वाला अंदर वाला जगह, इसका थोड़ा अलग आएगा, कुछ एम एम का अंतर आएगा। क्यों? आ, क्योंकि ये जो इसकी बाहरी परत है ना, इसकी भी कुछ अपनी मोटाई है। तो इस मोटाई की वजह से क्या होगा, उसकी आंतरिक और बाहरी दोनों सीमाएं अलग-अलग होंगी। आ, वो मैं आपको डिटेल में अभी बताता हूँ। इधर साइड में देखिए, अगर मैं समझाने की कोशिश करूं आपको एक दूसरे एग्जाम्पल से, आ, इधर साइड में देखो एक बॉटल है, ये भी एक पाइप मान लो आप। इसमें देखो इसका मुंह है ना ये, अगर हम ऐसे इसको नापें जैसे ऊपर से देख रहा है जहां मेरा हाथ चल रहा है, तो इसकी मोटाई कुछ और होगी, लेकिन ये जहां से पानी गिरता है इसके अंदर अंदर का अगर आप नापोगे तो मोटाई कुछ अलग होगी। ऐसा क्यों होगा? आ, क्योंकि भाई ये जो बना हुआ बॉटल किसी चीज से, ये तो थर्मो स्टील होता है जिसमें कॉपर और स्टील दोनों मिला के बनता है, कुछ भी है, ये एक धातु है, तो उसकी भी अपनी एक मोटाई है। मान लो ये 0.5 एम एम ही क्यों ना है, तो टोटल अगर एग्जांपल के लिए मान लो ये 3 एम एम नीचे बीच में है अगर, हाँ वैसे तो ज़्यादा है फिलहाल, 2 सेंटीमीटर होगा मान लो कम से कम, तो आधा एम एम कम से कम ये इसका परत है बाहरी, समझ में आया ना? तो बस वही अंतर इसमें बीच में दिया गया है पाइप में। इसे आप समझ गए? तो इसे मैं आपको थोड़ा फिगर में समझा देता हूँ।
देखिए, अब इसमें आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा अलग अलग दिख रहा है ना? समझिए, इसमें समझने की कोशिश करिए। देखो बच्चा लोग, ये क्या है? कह रहा है इसका आंतरिक व्यास फोर सेंटीमीटर है और बाहरी व्यास फोर पॉइंट फोर है। तो आंतरिक व्यास का मतलब ये है बाबू आपका ये कितना है? फोर है। इसे मैं बाहरी यहाँ दूर से दिखा देता हूँ खींच के, ठीक है? ये फोर है। और बाहरी व्यास का मतलब जो बड़ा वाला, यानी अगर हम बात करें आ, ये यहाँ तक पूरा पूरा भाई पूरा पूरा, ठीक है? और ये इतना ले लो इसे, चलो छोटा सा अंतर समझने के लिए। हाँ नहीं तो एक काम करो, ऊपर आप बाहरी व्यास ले लो, ये 4.4 है, नीचे मैं आपको आंतरिक दिखा देता हूँ क्योंकि एक ही में चल नहीं पा रहा है ये। चलो ऊपर बाहरी व्यास हो गया, ये आंतरिक व्यास सिर्फ इतना अंदर वाली पाइप में ही, ये फोर सेंटीमीटर है, ठीक है? बात पक्की समझ में आया ना? आंतरिक व्यास और बाहरी व्यास का मतलब समझे? हम्म तो त्रिज्या भी आप निकाल लोगे भाई, सिंपल है। आंतरिक त्रिज्या की अगर बात करें यहाँ पर, तो इसे मैं मिटा देता हूँ, समझाने के लिए लिखा था, आप समझ गए होंगे। आंतरिक त्रिज्या यहीं से होगी, तो ये फोर था तो ये टू सेंटीमीटर होगी, क्योंकि हमें व्यास का कोई काम भी नहीं लगने वाला, सिर्फ त्रिज्या का ही मतलब है। हाँ, ये बाहरी त्रिज्या कितनी होगी जो टोटल लेगी, कितना होगा भैया? ये 2.2 होगा ना बाबू, यहीं तक ना, ये कितना होगा? 2.2। चूंकि हमें इसी का काम भी है, वास्तव में व्यास का कोई काम भी नहीं लगने वाला है। हम्म, याद रहे जो बाहरी होगा उसमें ये भी पूरा कवर होगा, ये आंतरिक में सिर्फ यहीं अंदर तक ही रहेगा। और क्या कह रहा है? पाइप की जो लंबाई है 77 है, ये 77 है। अभी क्वेश्चन हटा दूंगा तो ये दिखेगा अच्छे से, ठीक है? ये टोटल कितना है? 77 है। बहुत आसान है, सिंपल है, निकाल लो, इसमें कुछ करना ही नहीं है, बहुत ज़्यादा कोई बड़ी कहानी नहीं है। लिखिए, दिया है, क्वेश्चन हटाओ भाई, दिया है एच इक्वल, भाई जो जो दिया लिख लो बाबू फटाफट। हाइट 77, आ, इसमें दो रेडियस दी गई है, अगर ध्यान दो, एक कैपिटल आर मान लो, एक स्मॉल are मान लो। हाँ, तो अगर हम स्मॉल are आंतरिक वाला मान लें तो टू सेंटीमीटर है, कैपिटल आर बाह्य वाला मान लें तो टू पॉइंट टू सेंटीमीटर है। और क्या दिया है इसमें? कुछ और दिया है का? नहीं ना, मैंने डायरेक्टली लिख दिया क्योंकि इसी का काम लगेगा, बाकी आप चाहो तो डी लिखो, स्मॉल डी कैपिटल डी, तो कोई मतलब है नहीं क्योंकि हमें काम तो आर का लगने वाला है। हम्म, तो पूछा क्या है? कह रहा था कि इस पाइप का कुल टोटल क्षेत्रफल, ऐसे कुछ पूछा है। देखो पहला इसमें दो पार्ट है, पहला आंतरिक वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, बाहरी वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो आंतरिक का मतलब पहले पाइप के सिर्फ अंदर वाला, जिसमें आपको टू सेंटीमीटर का ये रेडियस दिया है, पहले ये निकालोगे सिर्फ, ये ये ये, ठीक है, ये जो मैंने लाइन खींचा ना बाबू, आइए समझ रहे हो कि नहीं? पहले अंदर वाला निकालोगे, फिर बाहरी वाला, फिर दोनों जोड़ दोगे। तो लिख लो फटाफट, लिखो आंतरिक भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, या फिर इंग्लिश में लिखोगे inner curve surface area equal, inner curve surface area equal, shortcut में इसे आई सी एस ए लिखेंगे, ठीक है? Inner curve surface area equal, formula लगा दो two pi R H, two into pi का मान बाईस बटा सात, आर का मान इनर वाले का टू है, एच का मान सेवेंटी सेवन है, काट दोगे इलेवन आ जाएगा, ये आपका कितना हो जाएगा, मल्टीपल कर लो चाचा, कर लो ना, चार हो जाएगा, बाईस का गुणा करोगे अठासी हो जाएगा, ये नौ सौ अड़सठ हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, नो डाउट। लिख लीजिए, आपका पहला पार्ट हो गया, फर्स्ट पार्ट हो गया, चाहे तो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट डाल दो। अब सेकंड पार्ट पे आगे बढ़ते हैं। वाई के लिए अंतर कुछ नहीं है, सिर्फ रेडियस का अंतर है बस। आंतरिक वाले का दो सेंटीमीटर है, बाह्य वाले का टू पॉइंट टू है, इतना अंतर है बस। जल्दी इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं सेकंड पार्ट बताता हूँ, बहुत जल्दी करो। हो गया डन। चलो भाई सेकंड पार्ट, सेकंड में लिखिए बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, या फिर लिखिए outer curve surface area equal, outer curve surface area equal O C S A equal, इसमें भी आपका फार्मूला वही रहेगा, बस आर कैपिटल में हो जाएगा। तो two into twenty two upon seven, R का मान टू पॉइंट टू हो जाएगा और ये सेवेंटी सेवन, ये आपका कट जाएगा, इलेवन आएगा। देखो बाबू ये आ, सब ठीक है, कोई दिक्कत इसमें नहीं ना? मल्टीपल कर लोगे, बाईस दूना चवालीस और ये ग्यारह का गुणा करोगे, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह दूना बाईस दो चौबीस, वन डिजिट पे पॉइंट लगेगा ना, एनी डाउट नहीं ना? एक हज़ार चौसठ लगभग आएगा ये सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका हो गया आउटर, बाहरी, यानी ये टोटल जो मोटा वाला भाग था, ठीक है। इसमें थर्ड पार्ट भी पूछ रहा है, बहुत आसान है ये। कह रहा है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, टोटल फाइनल, तो दोनों जोड़ देंगे, ठीक है, दोनों जोड़ेंगे, इसके साथ इसमें एक चीज और करेंगे, वो क्या है, दो रिंग का भी क्षेत्रफल जोड़ेंगे, यानी एक प्रकार से बात करें तो दो <clears throat> वृत्त का भी क्षेत्रफल आप जोड़ोगे, <clears throat> क्योंकि इसमें देखो एक छोटा अंदर वाले का एक वृत्त बन रहा है, एक बाहर वाले का, अगर कुल फाइनल निकालोगे तो उसको भी जोड़ा जाएगा। तो लिखिए, तीसरे में लिखिए total, total curve surface area, sorry total surface area लिख लो, टीएसए, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर, हिंदी में लिखिए पाइप के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर, या फिर पाइप का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, पाइप का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, नीचे लिखो। देखिए छात्रों, इसमें आपको थोड़ा सा समझना है।
संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस बाहरी पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस दो रिंग का क्षेत्रफल, ठीक है, जो ऊपर साइड बन रही है, उनको समझो थोड़ा सा रिंग का मैटर क्या है। देखिए वास्तव में ऊपर ऐसे दो आकृति बन रही है, बोलो बन रही कि नहीं? जहाँ से ये पाइप शुरू होती है, ये इसका एक आंतरिक भाग हो गया, ये इसका एक बाहरी भाग हो गया। बोलो कोई पाइप है अभी जैसे मैंने आपको दिखाया था उसमें ऐसा दो चीज दिखता है ना, ये पाइप की मोटाई हो गई, ये क्या है, पाइप की मोटाई है। अब मैं आपको जो पाइप दिखाया बहुत पतली थी इसलिए आपको नहीं समझ में आया, लेकिन ये क्या है, पाइप की मोटाई है, समझ पा रहे हो ना? तो देखो बाबू आप समझो, <clears throat> इसमें जो हम निकालने जा रहे हैं, अगर वृत्त का क्षेत्रफल वाला आप सूत्र जानते होगे तो पाई आर स्क्वायर ऐसा कुछ सुने हो? हाँ, अर्धवृत्त वृत्त पढ़े हो ना, वृत्त भी पढ़े हो, तो ये क्या था, पाई आर स्क्वायर, ये आपको पता है। और इसमें चूंकि दो है भाई, दो रिंग है ना, एक अंदर वाली एक बाहर वाली, तो ये टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात, यहाँ पर मैटर है कि आर क्या होगा। देखो <clears throat> वास्तव में भैया जो बाहर वाले ये लाइन आप देख रहे हो रिंग, ये बाहर वाली, इसका टोटल जो व्यास है वो 4.4 है, यानी इसका मान 2.2 था बाहरी वाले के लिए रेडियस ना, और अंदर वाले के लिए रेडियस दो था। तो अगर हमें ये इतना निकालना हो, सिर्फ इतना मोटाई वाला भाग, इतना जहां मेरा पेन चल रहा है इतना, सिर्फ इतना, तो क्या करोगे पता है? 2.2 से आप ये दो वाला घटाओगे। इसमें घटाओगे कैसे, एक चीज़ और भी ध्यान देना है, घटाना तो है लेकिन थोड़ा सा समझ के। साथियों चूंकि हमें यहाँ पर आर का स्क्वायर निकालना है ना, और जो भी मान है वो सभी स्क्वायर में ही होंगे इस हिसाब से, तो इन्हें हम ऐसा लिखेंगे 2.2 का होल स्क्वायर माइनस ये 2 का स्क्वायर, समझ रहे हो ना? इस वाले एरिया को और इस वाले एरिया को इस तरह से कुछ घटाएंगे जुगाड़ से, तो ये बनेगा 2.2 का होल स्क्वायर माइनस 2 का होल स्क्वायर, समझ गए ना? तो ये क्या बनेगा फाइनल में, इसको हटा दीजिए क्वेश्चन को स्क्रीन से, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या होने वाला है। देखो बाबू ये आपका हो जाएगा forty four upon seven into ये A minus B A plus B, सूत्र जानते हो ना, पढ़े हो? तो बेटा ये आपका ए प्लस बी में 4.2 हो जाएगा और ए माइनस बी में 0.2 हो जाएगा, समझ में आया ना? तो 0.84 हो जाएगा फाइनल में ये। तो 44 four into zero point eight four upon seven, ये हल करना तो आप जानते हो, इतना तो आप समझदार हो, कक्षा नौ में पहुंचे हो, नहीं आता तो बता देना मुझे। इसका फाइनल में मल्टीपल कर लो आप, गुणा करोगे छत्तीस दशमलव नौ छः आएगा। कितना आएगा? छत्तीस दशमलव नौ छः आएगा upon seven equal five point two eight आएगा। कितना आएगा बाबू? फाइव पॉइंट टू एट। भाग करके देख लो, गुणा करके बताना, ठीक है। अब टोटल surface area जो है उसको निकाल लोगे, सारा मान रख लो फटाफट। चलो आओ, ये कितना आया था? नौ सौ अड़सठ आया था भाई, ऐसे कुछ आया था ना। ये आया था कितना? एक हजार चौसठ पॉइंट एट फोर।
एट ज़ीरो आया था, फोर नहीं, ये आया था ना। और ये कितना आया था टू रिंग वाला? अभी अभी आया है फाइव पॉइंट टू एट, है ना। अब क्या करोगे? कर लो फटाफट जो भी करना है, अब दिक्कत क्या है भाई, कर डालो जल्दी से। देखो अब करना क्या है, सुनो, इन सबको जोड़ लेना है। इन सबको आप जोड़ोगे तो दो हज़ार अड़तीस समथिंग आएगा। जोड़ के देखो, दो हज़ार अड़तीस पॉइंट ये ज़ीरो एट ऐसे कुछ आएगा, करके देख लो, ठीक है। सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये ध्यान रहे ये ज़ीरो है और ये दशमलव है। कोई डाउट है तो बताओ। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ। एनी डाउट? नहीं? बढ़ते हैं फोर नंबर की तरफ। साथियों आप लोग बहुत बड़ा class तो देखते नहीं हो, तो ये class यहीं पे खत्म होती है। अगली class में अगला क्वेश्चन। class को शेयर जरूर करें तो अपने सहपाठियों के साथ और लाइक करें। Thank you. Channel को सब्सक्राइब कर लें जिससे फ्री class देख पाएँ।